Okay so hello everyone, आज हम लोग करने वाले हैं बहुत ही अमेजिंग सा एक डिफरेंट हेयर कलर। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि आज हमारे पास जो हेयर है वो काफ़ी फेडेड हेयर्स हैं और इस फेडेड हेयर्स में हमें कौन सा कलर करना है, किस तरह से हमें एक step by step दो ब्रांड के कलर को मिक्स करके और एक अच्छा सा अमेजिंग सा हमें रेड वॉयलेट कलर चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप लोग को पता है कि यहाँ पर आज हम लोग दो ब्रांड यूज़ करने वाले हैं, एक Loreal और एक Schwarzkopf. तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे पास है दो टाइप के ट्यूब्स, Loreal का है 5.62 जैसे कि आप लोग को पता है, और Schwarzkopf का हमारा एल डैश एटी नाइन। तो चलिए इन दोनों को हम लोग को किस तरह से यूज़ करना है आप लोग को पूरा डिटेल में दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने 20 वॉल्यूम यूज़ किया है दोनों में। दोनों में 20 वॉल्यूम इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ऑलरेडी जो हमारे जो बॉटम के हेयर है वो हेयर्स के काफ़ी कलर पहले से फेड आउट हो चुके हैं, इसलिए वहाँ पर हम लोग एल एटी नाइन का हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। 20 वॉल्यूम से हमने मिक्स किया है और ऑलरेडी फेडेड हेयर है और हमें जितना अंडरटोन चाहिए उसके ऊपर काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करेगा। लेकिन हमें जो टॉप के हेयर हैं वो ऑलरेडी ब्लैक हेयर हैं, तो इन हेयर्स को हमें इस तरह से कलर करना है कि जो हमारा कलर आए वो एकदम मर्जेबल कलर आए, यानी कि जो हमारा टॉप का जो हेयर है वो हेयर्स भी हमें थोड़ा सा रेडिश टाइप के कलर चाहिए, ऐसा ना लगे कि ब्लैक हेयर्स में से निकला है। तो इसीलिए हमने हमारा जो टॉप के हेयर है वहाँ से लेकर हमने मिडल लेंथ तक हमने किया है 5.62, वो भी 20 वॉल्यूम से हमने मिक्स किया था। और then उसके बाद में यहाँ पर लेंथ में हम लोग यूज़ कर रहे हैं एल डैश एटी नाइन, जो कि आप लोगों को पता है रेड वॉयलेट है Schwarzkopf का और बहुत ही बेस्ट कलर देता है। अगर आप लोग को वर्जिन हेयर पर कोई अगर प्रीलाइट वाले हेयर्स ना करना चाहे और डायरेक्टली अगर उन्हें रेड वॉयलेट कलर चाहिए तो आप लोग L dash eighty nine Schwarzkopf का एग्रोर ऑयल का यूज़ कर सकते हो। इसे आप लोग को डायरेक्टली 30 या 40 वॉल्यूम से आप लोग लेंथ में यूज़ करोगे तो बहुत ही अच्छा सा कलर मिल जाता है। फिलहाल यहाँ पर ऑलरेडी हेयर जो है फेडेड थे और यहाँ पर हमें काफ़ी ऑरेंज टाइप का भी टोन था, तो हमने यहाँ 20 वॉल्यूम यूज़ करके खाली हमने कलर डिपॉजिट किया है। बट हमने मिडल लेंथ को और हमारा जो रूट है वहाँ से हमने स्टार्ट किया 5.62, जो कि हमारा जो आता है वो थोड़ा सा रेड का ही फैमिली में आता है और बहुत ही बेहतरीन सा हमें लुक देता है। तो चलिए हम इसे फटाफट अच्छे तरीके से एप्लीकेशन कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोग एक चीज़ बताना चाहूँगा कि हमारा जो कोर्सेज है beginners जो हमारे स्टूडेंट हैं जिन्हें बिल्कुल भी कलर के बारे में, हेयर कट के बारे में और जो भी हेयर केमिकल हम लोग यूज़ करते हैं, स्ट्रेटनिंग, रिबॉन्डिंग, कैराटीन, बोटॉक्स, और जो कलर से हमें किस तरह से कलर करना चाहिए, कौन से हेयर्स पर कैसे कलर हमें करना है, अंडरटोन्स क्या होते हैं, इंटरनेशनल कलर क्या होते हैं, बेस कलर क्या होते हैं, कलर व्हील क्या होते हैं, then हमें जितने भी प्रोडक्ट हैं उन सारे प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज, सारा कुछ दोस्तों हमारा इस बिगनर कोर्स में पूरा अच्छे तरीके से आपको सिखाया जाएगा। तो 1 जनवरी से हमारा स्टार्ट हो रहा है, तो आप लोग यहाँ पर नंबर देख सकते हो double seven one five nine one five seven five nine. इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सअप करिए या कॉल करके पूरा डिटेल लीजिए कि कितना फ़ीस है और किस तरह से आप लोग को इसे सिखाया जाएगा। फिलहाल ये 3 मंथ्स का कोर्स है और ये है हमारा कल्याण में, कल्याण जो कि आता है मुंबई महाराष्ट्र में। अगर आप लोग अदर सिटी से है तो आप लोग को कल्याण आना पड़ेगा। यहाँ पर पीजी का भी रहने का काफ़ी अवेलेबल है, यानी कि एकेडमी से काफ़ी नज़दीक में पीजी वगैरह है, तो वहाँ पर आप लोग रह के हमारा पूरा कोर्सेस कर सकते हो। तो ज़रूर विजिट करिए कल्याण में, जो कि पूरा डिटेल में आप लोग को कोर्स सिखाया जाएगा। अगर आप लोग को सीज़र पकड़ने भी नहीं आता तो वहाँ से बिगिनर से लेकर मतलब कि आप लोग को सारा कुछ एकदम step by step zero से लेकर हंड्रेड तक सारा कुछ सिखाया जाएगा। तो जल्दी विजिट करिए हमारे एकेडमी में और रजिस्टर करिए अपना सीट। आप लोग को व्हाट्सएप पे पहले अच्छे तरीके से पूरा जो भी डिटेल चाहिए वो ले लीजिए और अपनी सीट को रजिस्टर कर लीजिए और then उसके बाद में आप लोग को एक जनवरी से आपका जो कोर्स है वो स्टार्ट हो जाएगा। वहाँ पर आप लोग आकर अपना कोर्स पूरा कंप्लीट कर सकते हो। तो फिलहाल यहाँ पर हमने पूरा एप्लीकेशन कर दिया है और then हमने इसे ज़्यादा नहीं, बस एक thirty to thirty five minutes के लिए रखा है और then अब हम इसे करेंगे वॉश। वॉश करने के लिए आप लोग अच्छे तरीके से शैम्पू कंडीशनर करोगे और पूरा जो भी प्रोडक्ट है उसको अच्छे तरीके से निकाल लोगे। तो पहले आप लोग को प्रोडक्ट को पूरा निकाल लेना है, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट है वो जब निकल जाएंगे तब आप जब शैम्पू करोगे तो बहुत अच्छी तरीके से हो पाएगा। यहाँ पर देख सकते हो हमने प्रोडक्ट पूरा अच्छी तरीके से ख़त्म कर लिया है और आप लोग को हमेशा प्रोडक्ट उतना ही बनाना है कि आप लोग के बालों में उतना लग जाए, हमारा कलर वेस्ट ना होने पाए, उस हिसाब से आपको करना है। हमने थोड़ा सा रूट टचअप भी किया है। रूट टचअप के लिए हमने जो हमने 5.62 जो यूज़ किया था उसमें हमने मिक्स किया है हमारा जो कि हमारे रूट को जो ग्रे हेयर से उसे कवर कर पाए।
पाँच नंबर का कलर।
Then हमने साल खाली उसे रूट में लगाया, अच्छे तरीके से एप्लीकेशन किया और उसे हमने खाली पंद्रह मिनट के लिए रखा है और then अब हम इसे वॉश कर रहे हैं। तो शैम्पू कंडीशनर आप लोग यहाँ पर कलर प्रोटेक्शन का यूज़ कर सकते हो Loreal का, और इसे अच्छे तरीके से कंडीशनिंग वगैरह करने के बाद में आप लोग इसे पूरा जो भी प्रोडक्ट था और जो भी हमने शैम्पू कंडीशनर यूज़ किया तो पूरा निकाल लेंगे। Then उसके बाद में टॉवल ड्राई करने के बाद में आप लोग इसे ब्लो ड्राई करना है और ब्लो ड्राई करने के बाद में आप लोग इसे स्टाइलिंग दे सकते हो। स्टाइलिंग आप लोग चाहो तो कर्ल्स मशीन से दे सकते हो, आयनिंग से स्ट्रेट कर सकते हो या फिर ब्लो ड्राई दे सकते हो। आप लोग को कोई भी जो भी आपको बेस्ट लगे वो आप लोग कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगता है, जो भी स्टाइलिंग देना। स्टाइलिंग भी अगर आपको सीखनी है तो हम आप सारी स्टाइलिंग आपको सिखाएंगे, ब्लो ड्राई से लेकर आयनिंग से लेकर कर्ल्स मशीन कैसे यूज़ करना है, सारा कुछ। तो फिलहाल यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा फाइनल रिजल्ट आ चुका है। अब मैं आपको इसका फाइनल रिजल्ट जो है स्टाइलिंग करके आपके सामने प्रेजेंट करूँगा। तो ये है आपके सामने हमारा कर्ल्स वाला लुक, जो कि हमने आयनिंग मशीन से किया है और काफ़ी बेहतरीन सा कर्ल्स आया है। और दोस्तों आप लोग को ये कलर कैसा लग रहा है कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और जैसे कि आप लोगों ने बताया कि जो हमारा नंबर है जिस पे आप, आप लोग beginners जो हमारा कोर्स स्टार्ट हुआ है वो पूरा डिटेल आप लोग को double seven one five nine one five seven five nine इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप लोग पूरा डिटेल लीजिए। और एक जनवरी से हमारी कोर्स स्टार्ट हो रही है तो आप लोग लेट मत करिए क्योंकि सीट बहुत जल्दी बुक हो जाएगी। हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा टेन या फिर ट्वेल्व स्टूडेंट लेने वाले हैं, इससे ज़्यादा स्टूडेंट नहीं लेंगे। तो आप लोग भी अपनी सीट बुक करिए और उसके बाद में हमारे एकेडमी में आके सारा कुछ आप लोग सीख सकते हो। तो चलिए इसी तरह आप लोग अपना प्यार बनाए रखिए। आप लोग के लिए नए नए हेयर कट से रिलेटेड, हेयर कलर से रिलेटेड वीडियोस आती रहेंगी, लेकिन अगर डिटेल में सीखना हो तो मेरे साथ में आप लोग आइए, मैं आपको खुद ट्रेन करूंगा। और जो भी आपके डाउट है मन में, कलर से रिलेटेड हो, चाहे हेयर कट से रिलेटेड हो, चाहे कोई भी केमिकल वर्क से रिलेटेड हो, सारा डाउट आपका क्लियर किया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय।